Hello friends, welcome back to my channel. और आज मैं जिस चीज़ की बात करने जा रही हूँ वो कुछ टाइम पहले तक जो है गर्ल्स के बीच में इतनी नॉन नहीं थी, लेकिन जब से यूट्यूब का क्रेज़ बढ़ा है, लोगों के बीच अवेयरनेस बढ़ी है और वुमेंस जो है हाइजीनिक प्रोडक्ट जो है काफ़ी आने लगे हैं मार्केट में, तो उन्हीं में से एक प्रोडक्ट है जिसके बारे में आज मैं बात करने वाली हूँ। ये होने वाली है एक कंपैरिजन वीडियो। और वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं। ये मेरे पास है दो चीज़ें, एक है विस्पर का अल्ट्रा सॉफ्ट पैड, जो कि मैं हमेशा से ये बिग पैक लेती हूँ क्योंकि बार बार झंझट होता है चीज़ों को लेने के लिए। मैंने ऑनलाइन लिया था, आप मेरे बिग अमेज़ोन हॉल में देख सकते हैं, मैंने वहाँ से परचेज़ किया है। आप इसको नायका से या अमेज़ोन से कहीं से भी परचेज़ कर सकते हैं और इसमें फिफ्टी पैड्स होते हैं। और ये आप देख सकते हैं इस टाइप की सॉफ्ट लाइनिंग में आते हैं। ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी होती है, विस्पर की क्वालिटी जो है सबको पता है बहुत ही अच्छी होती है। और ये आप ये जो है बहुत ही अच्छे से मेंटेन करते हैं आपकी हाइजीनिक को। दूसरा जो है मेरे पास है ये पेंटी लाइनर। अब मेन जो चीज़ है हम पेंटी लाइनर के बारे में ही जानकारी लेना चाह रहे हैं। तो ये पी सेफ कंपनी का है और ये जो लिखा हुआ है पी सेफ कंपनी जो है का, काफ़ी सारे प्रोडक्ट बनाती है, जैसे कि टॉयलेट स्प्रे हो गया, सैनिटाइज़र्स हो गए, काफ़ी सारी जो है अलग अलग चीज़ें आती हैं। ये एंड जो है एंटीबैक्टीरियल है, डेली वियर, आप इसको डेली यूज़ कर सकते हैं। तो अब जो है ये चीज़ होती क्या है, कैसी है, क्या कहाँ से हमें परचेज़ करते हैं, वो चीज़ें मैं आपको बताने वाली हूँ। और इसके जो फीचर्स हैं वो मैं बता देती हूँ कि ये कैसे कौन कौन से फीचर्स हैं इसके। फ्रेश फ्रेगरेंस हैं, कॉटन कॉटनी सॉफ्ट है, बिल्कुल जो है आपको कभी पता नहीं चलता है कि ये इस टाइप का जो एक हैवी जो हमारी रूटीन हो जाती है, जो हमारे five to three to five days होते हैं उसमें, उस चीज़ को मैं बताने वाली हूँ आपको। तो आपको करना क्या है, ये देख सकते हैं आप इनकी इसकी जो है अलग अलग प्रोडक्ट हैं। पी सेफ कंपनी जो है ये सारे डिफरेंट प्रोडक्ट बनाती है। ये जो है काफ़ी अच्छी कंपनी है और ये वन ट्वेंटी का है पूरा पैकेट। आप चाहें तो अलग कंपनी के भी Pantyliners यूज़ कर सकते हैं। डिफरेंट साइजेस में आपको मिल जाते हैं ये, स्मॉल, मीडियम, लार्ज में, और ये हर हर जो है साइज़ में आपको अवेलेबल हो जाएंगे। आप किसी भी साइट से इनको मंगवा सकते हैं, लेकिन मैं मोस्टली रिकमेंड करती हूँ कि आप अमेज़ोन से मंगवाएं और इसमें जो है काफ़ी अच्छा आपको डिस्काउंट भी मिल जाता है। ये आप देख सकते हैं, मैंने बहुत ये पूरा पैकेट जो है वो भरा होता है, मैंने यूज़ कर लिए हैं, कुछ दो तीन बचे होंगे मेरे पास। तो मुझे लगा कि एक कंपैरिजन वीडियो इसकी बननी चाहिए अल्ट्रा सॉफ्ट विस्पर।
फुल साइज़ जो हमारा पैड होता है उसके साथ। तो हम देख लेते हैं। देखिए पहले सबसे पहले मैं आपको इस, इसका जो है साइज़ मैं दिखा देती हूँ कि आपको समझ में आ जाए। जो मैंने पेंटी लाइनर मंगाया है ये मीडियम साइज़ का है। आप देख सकते हैं इसका साइज़ एज़ कंपेयर टू हमारा जो पैड है उसके साइज़ के कंपैरिजन में आप देख सकते हैं कि ये कितना छोटा है और कितना इजी होगा इसको यूज़ करना। तो आप देख सकते हैं इसका जो साइज़ होता है और इसकी जो थिकनेस होती है वो वन थर्ड होती है। वन थर्ड कई बार तो वन फोर्थ भी होती है हमारी जो पैड होती है। और अगर हम जो हैवी ड्यूटी पैड्स होते हैं उस उसकी बात करें तो उसके कंपैरिजन तो वन टेन इसका जो है थिकनेस कम होती है। और ऐसे ही इसमें स्टिकर लगा होता है जैसा हमारी पैड में लगा होता है, आप इजीली इसको यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती है। आप इसको फोल्ड करके डिस्पोज कर सकते हैं इजीली। और ये जो है जल्दी ही आपको जो है डिग्रेड हो जाता है जल्दी ही, इस वजह से आपको कि ये भी दिक्कत नहीं होती है कि ये जो है डीकम्पोज नहीं होता। तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी के हैं और आप इसको you, daily use कर सकते हैं। डेली जब कैसे यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि अगर किस कब कब हम इसको यूज़ कर सकते हैं, जैसे अगर मान लीजिए आप आपके पीरियड्स हैं और दो से तीन दिन के बाद में हमें कई बार क्या होता है कि थोड़ा सा अनकंफर्टेबल लगने लग जाता है हमारी पैड्स को लेके, और तो हम चौथे या पाँचवें दिन में हम अपने अगर Pantyliners यूज़ करते हैं तो वो बहुत ही ईजी होता है और हमें इन्फेक्शन होने के चांसेस कम होते हैं। कई बार देखा गया है कि इंटरकोर्स के बाद भी जो है डिस्चार्ज होता रहता है, तो डिस्चार्ज के, के लिए आप पेंटी लाइनर यूज़ कर सकते हैं। कई बार जो होता है वीमेंस में वाइट डिस्चार्ज जो होता है उस वो भी होता रहता है, उसके लिए भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद अगर आप, आप, आप इसको जैसे नॉर्मल जैसे कई बार होता है सरप्राइज़ पीरियड हो जाते हैं, हमें हमारी डेट नहीं है लेकिन फिर भी हमें पीरियड्स हो जाते हैं, उस उस दौरान भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो आप इसको कई तरीके से यूज़ कर सकते हैं और ये आपको बिल्कुल भी हैवी फील नहीं कराएंगे। एंटीबैक्टीरियल होते हैं।